नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे बिहार के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि बिहार में बारिश की गतिविधि कहां पर होने की संभावना है, आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान विभिन्न जिलों का मौसम कैसा रहेगा और बारिश की गतिविधि आज रात को भी कुछ स्थानों पर होने की संभावना है, उसके बारे में आपको ताज़ा जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों हमारे चैनल पर यानी कि मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर आठ हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं, आठ हज़ार किसान भाई हमारे चैनल के साथ जुड़ चुके हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे लाल बटन है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बिहार मौसम की जानकारी आपको रोजाना समय पर मिलती रहेगी। किसान भाइयों, आज बिहार के अधिकतर जगहों पर मौसम साफ है, जैसा कि हमने आपको सुबह के वीडियो में भी जानकारी दी थी, लेकिन कुछ नमी वाली हवाएं बिहार के क्षेत्रों पर अभी भी बनी हुई हैं, जिसकी वजह से दोपहर बाद यहाँ पर कुछ बादलों का निर्माण हुआ है और आने वाले चार से पाँच घंटों के दौरान या आज रात्रि को फिर से बादलों की आवाजाही बिहार की कई जगहों पर बढ़ेगी, जिसमें राजधानी पटना समेत बक्सर, साथ में भोजपुर और कई उत्तर पश्चिमी जो क्षेत्र हैं, जो पश्चिम चंपारण के क्षेत्र हैं, पूर्वी चंपारण और कुछ जो बक्सर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी कुछ बादलों की आवाजाही बढ़ेगी। राजधानी पटना के भी दक्षिणी पूर्वी इलाकों पर कुछ बारिश की गतिविधि आने वाले अड़तालीस घंटों के दौरान रिकॉर्ड की जा सकती है। लेकिन दोस्तों आने वाले चौबीस घंटों के दौरान कोई खास गतिविधि बिहार के क्षेत्रों पर नहीं होगी, लेकिन काफ़ी ऊंचाई वाले बादल होने की वजह से यहाँ पर इक्का दुक्का जगहों पर मेघगर्जना की गतिविधि और अंधड़ जैसी गतिविधि देखने को मिल सकती है। तो लगातार इसके बारे में भी आपको अपडेट करते रहेंगे। बिहार के उत्तर पूर्वी यानी कि जो तराई वाले क्षेत्र हैं, पूर्णिया, किशनगंज, साथ में दरभंगा, मधुबनी, साथ में जो कोसी, खगड़िया, भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, साथ में अररिया, मधेपुरा और सुपौल के क्षेत्रों पर भी कुछ बादलों की आवाजाही रहेगी और इक्का दुक्का जगहों पर आज देर रात मेघगर्जना की गतिविधि हो सकती है। तो आगे की जानकारी के लिए आप मौसम अपडेट बिहार को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।